और इसमीजिक बड़ी ख़बर बता दे राजधानी दिली से बड़ी ख़बर रोहिणी ब्लास की जाच अब तेज हो गई है CCTV फुटेज खंगाल रही है यहाँ पर जुटाच इजिन दिया और लगातार इस पूरे मामले को ले करके तफ्तीश जारी है रोहिणी धमाके की मामले को ले करके जाच अब तेज हो गई है पहले तक के जो CCTV है वो खंगाले जा रही है कितने घंटे पहले यहाँ पर यह प्लांट किया गया था इसकी भी लगातार पड़ताल की जा रही है शनिवार को भी विसफोटक रखने की आशन का जताई कई है सार्जिस जो है इसके पीछे कौन है लगातार इसको लेकर के तफ्तीश जारी धमाके से 9 घंटे पहले तक के CCTV खंगाले जा रही है और ये भी माना जा रहा है कि शनिवार कोई तरहसल यहाँ पर प्लांट कर दिया गया था और ब्लास्ट केस में तावर तोड़ जो है एक्शन जारी है और लगातार जो जाच एजिंसिया है वो मौके बर मौझूद है नस्टी की बात करें इसके लाव आएनाई की बात करें तमाम जो जाच एजिंसिया है पहुची हुई है एक्स्लूजव वीडियो भी आपको दिखा रहा है यह देखें दिल्ली ब्लास्ट का यह एक्स्लूजव वीडियो असवक्त टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे है दिल्ली दहलाने की साज़िश कौन कर रहा था इसके पीचे कौन है इसके तलाश लगातार जारी है तो लगातार देखिए यह तस्वीर आपको दिखा रहे है और दिल्ली सही साहिल इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं साहिल लगातार चानबीन जारी है कल एनाईय की टीम भी मौके पर पहुंची थी और क्या अपडेट मिल पा रहा है इस पूरे मामले में किस एंगल पर और पूरे मामले में चानबीन आगे की जा रही है देखें दिल्ली पुलिस समय देश की जार्च अजेंसिये से हुएं इस मामले में खालिस्तानी एंगल पर भी जार्च कर रही है क्योंकि जो सीसी टीवी फुटेज सामने आया है फुटेज में देखा जाता है बकाईदा की धमाका काफी जोरदार होता है और उसी कड़ी मे पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है अब दिल्ली पुलिस समय ये बता रही है कि जिस समय धमाका हुआ उस धमाके के लगबग 9 गंटे पहले की सीसी टीवी फुटेज में कोई भी अक्टिविटी जो है इस स्पॉट पे नजर नहीं आई है क्योंकि सुबह साथ चालिस के इस पर जोड़ धमाका होता है और लगबग 10 में तक की फुटेज में रात के कोई एक्टिविटी नजर नहीं है तो इससे कहने कहीं अनुमान यहीं लगाए जा सकता है कि शनिवार के दिन कहीं बॉम को यहां पर प्लान किया जा सकता है और कहीं सोची समय साजिश हो सकती है क्योंकि जिस तरीके से यहां पर प्लान किया गया है क्योंकि सोरसित दिलिपुलिस के मारे यहीं बता दे कि यहां पर लगबग 10 फीट जहां पर घड़ा किया गया उसके बाद एक पॉलिटिन में बॉम को रैप करके यहां पर दबा दिया जाता है और उपर से कूरे से उस कवर कर दिया जाता है जिससे कोई शक्स जो है इसको कहने करी हिला ना पाए जिसके पास रवीवार की सुबह साथ चालिश पर यहां पर ब्लास होता है लेकि अब दिले पुलिस जो है शनीवार की दिन भर के जो सेजरी डिवी कैमरे हैं वो खंगालने में जिटू है जिससे काफी ज़्यादा बारकी से ले रही है क्योंकि त्योहारों से पहले एक जोर दा ब्लास्ट हुआ है और इस पूरे मामने को काफी ज़्याद दिली पूलिस समय जाठ एजन्सवेयर से लिया हो है क्योंकि कुछ इन पर पूरे CRPF की टीम यहां पर पहुंची थी जिस जिखा प्रोन करने वाले ने PCR को धमाकी की जानकारी दी थी, स्कूल के बाहर तेज धमाका हुआ था और धुआउ था जो सफेद रंका, उसकी जानकारी पुलिस को दे थी और पुलिस इससे भी पूछताच कर रही है, मौके से भारे मात्रा में सफेद पाउटर भी मिला है, धमाकी के क्या किसे ने यहाँ पर कुछ एक्स्पोजिव पदार्त वो रखा था, वो एक तरफ जान जाच की जारी हुए, दूसरी तरफ आपको बता रहे हैं कि दिले धमाकी के बाट कि अब रिकॉर्डिंग भी सामने आ चुकी है, जुसने PCI को कॉल किया था, उससे भी पूछताच हुआ भी, रोणी परशांत विहार है, कौन से स्कूल बता रहे थे, CRPF स्कूल के सामने मने वीडियो बेज दिया, सो नंबर पे, अपनी परजल दी, CRPF स्कूल के पाफ के सर्क किस दिजगा दमाकों हुआ है, इमने के बेरा मैं तो अपने घरा हूं, बहुत जोर का दमाका आवाज दुआ हुठा है, आवाज सुनाई थी, दमाका गए आवाज, बड़ा जबरज़स और बहुत ज़एदा धुआ है, चीक है, और सांत विहार ठाना लगता है, जल्दी भीजो कोई, बला सुट जरूर हो, ठीक है, जने वाज. कॉल का जिक्र हम कर रहे थे, PCR अटेंडन्ट? कॉल रिकॉर्डिंग सामने नहीं आती है, पता नहीं तो, बहुत ज़एदा धुआ है, जने वाज सुनाई थी, दमाका गए आवाज, बड़ज़स और बहुत ज़एदा धुआ है, चीक है, और सांत विहार ठाना लगता है, जल्दी भीजो कोई, बला सुट जरूर हो, ठी ज़एदा नहीं आती है, पता नहीं चलता है, कौन किस से बातचीत कर रहा है, इसलिए टेलेग्राम खोलेगा राज, हम इसलिए पूछने है, क्योंकि दिली पुलिस ने सोशल मीडिया आप टेलेग्राम को एक लेटर लिखा है, पूरी जानकारी हासल करने के लिए, कि जो कॉल रिकॉर्डिंग होती है, टेलेग्राम पर जो बातचीत की जाती है, उसको साजा किया जाए, उसकी जानकारी पूलिस को भी दी जाए, दिली पूलिस ने सोशल मीडिया आपको ये लेटर लिखा है, उसमें कई बाते लिखी गई है, टेलेग्राम चैनल जस्टस का नाम सामने नहीं आया है, लेकिन जाज जाए है, टेलेग्राम से भी अभी तक पूलिस को कोई जवाब नहीं मिला है, कि जिस चैनल के बारे में पूलिस जानकारी चाती है, उसकी जानकारी टेलेग्राम की ओर से सोचल मीडिया आपकी ओर से दी जाएगी या नहीं, क्यों यही वज़े कि टेलिग्राम को लटर लेकर जानकारी मांगी गई है बेकुल है नामिका आप ग्राफिक्स की जानकारी देनी लिकार फिर से अपने तमाम दर्शिकों को ग्राउंट पर लीच छोलते हैं क्योंकि साहिल वहाँ पर लगातार बने हुए है साहिल दो सवाल है एक तरफ हमने रिकॉर्डिंग सुनाई PCR अटेंडनेंट की और जिसने शिकायत दर्श कराई थी जिसने जानकारी दी थी उसके बीच रिकॉर्डिंग जो है उससे भी पूछताच क्या की जारी ये बताईगा और दूसरा ये कि टेलिग्राम एप को भी चुठी लिखी गई है हाला कि अभी तक कोई टेलिग्राम की तरफ से जवाब नहीं दिया गया इस पर कोई अपडेट देखे पहला जैसे जिस दसमें धमाका वो उसमें एक शक्स ने पीसियर कॉल के लिए पुलिस को जानकारी दी उसने यही बताया कि यहाँ पे एक जोड़ता धमाकी यहाँ सुनने आई है परशान्त वियर ठाना लगता है पुलिस को मौक्वे भेजे फिलाल शुदाती दोर पे उससे पुलिस ने एक बयान लिया था वो बयान दर्च किया गया बयान दर्च करने बद उस शक्स को जो है छोड़ दिया गया है जो पीसियर कॉलर था अब दूसर साहल जिस तरीके से अब इसमें खारिस्थानी एंगल पे भी दिलिपुलिस की टीम इंवेस्टिगेट करी क्योंकि धमाकी के कुछ घंटों बाद सोचल मीडिया के प्लैट्रॉम पे एक धमाकी का वीडियो अप्लोड किया जाता है एक जानकर लिज जाती है और जस्टिट लीग इंडिया के बारे में जानकरी हासिल की गई है और यह पूछा की आखिर किसके आई-पी एड्रेस के जरीए पुदा जो पोस्ट हो किया गया है जिससे कुछ जानकरी जो है वो टेलिग्राम के मादियम से पुलिस को मिल सके लेकिन लेटर लिखा जा चुका